हेलो बच्चों, कैसे हो आप सभी? आइए हम अपने इंट्रोडक्शन के पार्ट को कंटिन्यू करते हैं। ये हमारे पास सामने एक फिगर फिगर गिवन है। ये हमारे पास क्या है? सिलेंडर। ठीक है, अब देखिए, ये हमारे पास कोई भी सिलेंडर है। इस सिलेंडर का रेडियस हमारे पास कितना है? आर. और इसकी जो हाइट है वो हम क्या अज्यूम कर लेते हैं? एच। ठीक है, हम अपनी मर्जी से अज्यूम करते हैं। जो सिलेंडर है उसका रेडियस are है और हाइट हमारे पास क्या है? एच। अब देखिए, इस सिलेंडर की वॉल्यूम निकालने का हमारे पास क्या फॉर्मूला होता है? सिलेंडर की वॉल्यूम क्या होता है? Pi r square h. Pi की वैल्यू आपको पता है twenty two upon seven. R हमारे पास क्या है? इस सिलेंडर का रेडियस, और एच हमारे पास क्या है? इस सिलेंडर की हाइट। देखिए, जैसे ये कोई भी हमारे पास पेन है, ये पेन है, ये भी हमारे पास एक सिलेंडर की शेप में है। कैसे? देखिए, ये हमारे पास यहां से लेकर बॉटम से लेके टॉप तक ये हमारे पास क्या हो जाएगी? हाइट। और ये जो ऊपर है ये सर्कल की फॉर्म में है, तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा? रेडियस। ठीक है, तो सिलेंडर की वॉल्यूम हमारे पास क्या होती है? पाई आर स्क्वायर एच. ठीक है, अब हम बात करते हैं कर्व्ड Surface Area की और टोटल Surface Area की। कर्व्ड Surface Area और टोटल Surface Area होता क्या है? जो कर्व्ड Surface Area होता है उसका फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? टू पाई आर एच। और टोटल Surface Area का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? Two pi r h plus r. ठीक है, अब सबसे पहले देखिए कर्व्ड Surface Area क्या होता है और टोटल Surface Area क्या होता है। जो बाहर वाला सरफेस होता है ना, उसको हम बोलते हैं कर्व्ड Surface Area. लेकिन टोटल Surface Area क्या होता है? जब हम बॉटम को और टॉप को दोनों को ऐड कर देते हैं उसको हम बोलते हैं टोटल Surface Area. देखिए यहां से भी देख सकते हैं आप, इसको ओपन कीजिए, अंदर इसकी मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? Two pi r h plus two pi r into में r, two pi r square. ठीक है, that means total Surface Area हमारे पास क्या हो जाएगा? टू पाई आर एच की जगह हम कर्व्ड Surface Area लिख सकते हैं। तो टोटल Surface Area हमारे पास क्या हो जाएगा? Curved Surface Area plus top का और बॉटम का एरिया को ऐड कर देंगे। देखिए जैसे हमारे पास ये टॉप है, टॉप के ऊपर हमारे पास क्या बन रहा है? एक सर्कल बन रहा है। सर्कल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. नीचे भी हमारे पास एक सर्कल बन रहा है, सर्कल का एरिया हमारे पास क्या होता है? पाई आर स्क्वायर. दोनों एरिया को ऐड कर देंगे तो टू पाई आर स्क्वायर. ठीक है, अब आपका शायद डाउट क्लियर हो गया हो। ये जो बाहर वाला सरफेस होता है सारा, इसको हम बोलते हैं कर्व्ड Surface Area. जब इस बाहर वाले सरफेस के अंदर टॉप का और बॉटम का दोनों का एरिया ऐड कर देते हैं तब हम उसको बोलते हैं टोटल Surface Area. ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चा, सेकंड हमें क्या समझना है, होलो सिलेंडर। होलो सिलेंडर का मतलब क्या है कि जो सिलेंडर है वो हमारे पास अंदर से हमारे पास क्या है, खाली है, ठीक है। देखिए जैसे हमारे पास ये है, ये हमारे पास क्या एक सिलेंडर शेप है, अभी अंदर से हमारे पास क्या है, खाली है, होलो। तो इस ऐसी शेप को हम क्या बोलते हैं, होलो सिलेंडर, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले हम क्या देखते हैं, वॉल्यूम। अब देखिए जैसे ये पूरा हमारे पास क्या है, एक होलो सिलेंडर है, जो ये जो थिकनेस है इसकी, इसकी भी कुछ लेंथ होगी, ठीक है। ये देखिए मतलब थिकनेस जैसे जो इसकी ये मोटाई है, इसकी भी कुछ लेंथ होगी हमारे पास। तो वॉल्यूम हम कैसे लिखते हैं, वॉल्यूम हमारे पास क्या होती है, पाई आगे एच। अब देखिए ये जो बड़े वाला है इसकी हम रेडियस मान लेते हैं कैपिटल आर, और जो अंदर वाला होलो सिलेंडर है उसकी हम रेडियस मान लेते हैं स्मॉल are. देखिए जो बड़ा है इसकी रेडियस हमारे पास क्या है, कैपिटल आर, और ये अंदर वाला है इसकी रेडियस हमारे पास क्या है, स्मॉल are. ये अंदर से खाली है, that means हमें इतने इतने वॉल्यूम फाइंड आउट करनी है। देखिए जो शेडेड पोर्शन है ये वाली वॉल्यूम हमें फाइंड आउट करनी है, क्योंकि अंदर से तो ये खाली है, तो हम माइनस करेंगे, बाहर वाले रेडियस में से अंदर वाले रेडियस को सब्ट्रैक्ट कर देंगे, तो क्या हो जाएगा, कैपिटल आर का स्क्वायर माइनस जो अंदर होलो सिलेंडर है उसका रेडियस माइनस स्मॉल are का स्क्वायर, ठीक है। Similarly curved surface area, curved surface area क्या होता है, सिर्फ बाहर वाला एरिया, आउटर बाउंड्री, तो ये क्या होता है टू पाई आर एच, लेकिन हमें सिर्फ इतनी इतने की बाहर बाहर वाले की निकालनी है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, two pi H R plus R, ठीक है। थर्ड हमारे पास क्या होता है, टोटल Surface Area. अब देखिए टोटल Surface Area हमारे पास क्या हो जाएगा, two pi H R plus R plus ऊपर और नीचे से भी ऐड होगा, two pi R R square minus R square, ठीक है। अब देखिए बच्चा, अब हम समझते हैं क्यूब और क्यूबॉइड क्या होते हैं। सबसे बड़ी कंफ्यूजन यही रहती है बच्चों की, हम किस चीज को क्यूब बोलेंगे, किस फिगर को हम क्यूबॉइड बोलेंगे। अब देखिए जैसे हमारे पास ये क्यूब है और ये हमारे पास क्या है, क्यूबॉइड। क्यूब और क्यूबॉइड में मेजर डिफरेंस हमारे पास क्या होता है, जो क्यूब होता है उसकी जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों हमारे पास क्या होती है, इक्वल होती हैं। जैसे ये हमारे पास कोई भी क्यूब है, इसकी लेंथ हमने मान ली ए है, ब्रेथ भी हमने क्या मान ली ए है, और हाइट भी हमने क्या मान ली ए। क्यूब के अंदर हमारे पास क्या होता है, लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों हमारे पास क्या होती हैं, इक्वल होती हैं। उसको हम क्या बोलते हैं, क्यूब। देखिए यहाँ पे आप लिख भी सकते हैं, लेंथ किसके इक्वल होती है, ब्रेथ के इक्वल होती है, और ये किसके इक्वल होती है, हाइट के इक्वल होती है।
ठीक है, लेकिन अब हम जानते हैं क्यूबॉइड। क्यूबॉइड हमारे पास क्या होता है, जिसकी जो लेंथ, ब्रेथ और हाइट होती है तीनों हमारे पास क्या होती है, डिफरेंट होती है, उसको हम क्या बोलते हैं, क्यूबॉइड। यहाँ पे लिख देंगे हम length not equal to breadth not equal to height. ठीक है, समझ में आ गया आपको? मेजर डिफरेंस क्यूब और क्यूबॉइड के अंदर यही होता है। क्यूब के अंदर लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों हमारे पास क्या होती हैं, इक्वल होती हैं, लेकिन क्यूबॉइड के अंदर लेंथ, ब्रेथ, हाइट तीनों हमारे पास क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं। अब देखिए पैरामीटर हमारे पास क्या होता है, आउटर एरिया। अब ये कितने फेसेस हैं, छह फेसेस हैं। जैसे आप रूम की एक रूम ले लीजिए अपना, एक चार साइड्स और एक ऊपर बेस और नीचे छत, मतलब ऊपर तो एक तो बेस हो गया नीचे और एक ऊपर छत होगी, तो टोटल सिक्स फेसेस होते हैं। तो पैरामीटर हमारे पास क्या आ जाएगा, सिक्स ए। अब देखिए क्यूब की वॉल्यूम, क्यूब की वॉल्यूम हमारे पास क्या होती है, ए क्यूब। ठीक है, उसके बाद हमारे पास आता है लेटरल Surface Area. जैसे हमने पीछे पढ़ा है कर्व्ड Surface Area और लेटरल Surface Area दोनों हमारे पास एक ही होते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं लेटरल सरफेस, क्यूब और क्यूबॉइड के अंदर उसको हम लेटरल Surface Area बोल देते हैं, सिलेंडर के केस में इसको कर्व्ड Surface Area बोल देते हैं, क्योंकि सिलेंडर हमारे पास राउंड शेप में होता है इसलिए। ठीक है, मेजर डिफरेंस और कुछ भी नहीं है उन दोनों में। अब देखिए लेटरल Surface Area, ठीक है, लेटरल Surface Area हमारे पास क्यूब का क्या होता है, सिक्स इंटू में साइड का स्क्वायर। क्यूब की हमारे पास छह साइड होती हैं, तो लेटरल Surface Area हमारे पास क्या हो जाएगा, सिक्स इंटू में साइड का स्क्वायर। ठीक है, उसके बाद आता है total Surface Area. Total Surface Area हमारे पास क्यूब का क्या होता है, फोर इंटू में साइड का स्क्वायर। अब हमने साइड को किससे डिनोट किया है, ए से, तो यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, सिक्स ए स्क्वायर और यहाँ पे फोर ए स्क्वायर। ठीक है, तो इस तरीके से क्यूब का जो लेटरल Surface Area होता है वो हमारे पास क्या होता है, सिक्स ए स्क्वायर, और टोटल Surface Area हमारे पास क्या होता है, फोर ए स्क्वायर। ठीक है, अब देखिए क्यूबॉइड। क्यूबॉइड हमारे पास क्या होता है, जिसकी लेंथ, ब्रेथ और हाइट तीनों हमारे पास क्या होती हैं, अलग-अलग होती हैं। अब देखिए सबसे पहले हम निकालते हैं क्यूब का पेरीमीटर। क्यूब के पेरीमीटर का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है, चार साइड होती हैं, फोर इंटू में length plus breadth plus height. ये हमारे पास क्या होता है, पेरीमीटर ऑफ क्यूबॉइड का फॉर्मूला। अब देखिए सेकंड हम निकालते हैं Total Surface Area, या फिर सबसे पहले टोटल Surface Area से हम पहले लिखते हैं लेटरल Surface Area। Cuboid का लेटरल Surface Area हमारे पास क्या होता है? टू इंटू में लेंथ प्लस ब्रेथ इंटू में हाइट। लेंथ प्लस ब्रेथ की हाइट से मल्टीप्लाई कर देंगे और उसका ट्वाइस। ये हमारे पास क्या होता है? Lateral Surface Area of cuboid. अब आते हैं total Surface Area। Total Surface Area का फॉर्मूला हमारे पास क्या होता है? टू इंटू में लेंथ इंटू में ब्रेथ प्लस ब्रेथ इंटू में हाइट प्लस हाइट इंटू में लेंथ। ये हमारे पास क्या होता है? Total Surface Area of cuboid. ठीक है, अब बात आती है वॉल्यूम। क्यूबॉइड की वॉल्यूम क्या हो जाएगी? लेंथ ब्रेथ हाइट तीनों अलग अलग होते हैं, तो वॉल्यूम हमारे पास क्या हो जाएगी? लेंथ इंटू में ब्रेथ इंटू में हाइट। ये हमारे पास क्या आ जाएगी? क्यूबॉइड की वॉल्यूम। ठीक है बच्चों, अब देखिए बच्चा, अब हम समझते हैं स्फीयर और हेमिस्फीयर क्या होते हैं और इनके फॉर्मूले। स्फीयर हमारे पास क्या होता है? कोई भी राउंड शेप, लेकिन प्रॉपर राउंड नहीं होती वो। ठीक है, स्फीयर का वॉल्यूम हमारे पास क्या होता है बच्चा? वॉल्यूम का formula four by three pi R cube. R हमारे पास क्या है? इस स्फीयर की रेडियस। ठीक है, सेकंड हमारे पास क्या होता है? Curved Surface Area and total Surface Area. Curved Surface Area and total Surface Area. अब देखिए, ये जो स्फीयर है हर एक तरीके से एक तरीके से सर्कल के शेप में होता है, तो कर्व्ड Surface Area और टोटल Surface Area दोनों हमारे पास क्यों हो जाएँगे? इक्वल, क्योंकि जैसे सिलेंडर में हमने बेस और बॉटम को ऐड कर दिया था, लेकिन स्फीयर के अंदर तो ऐसा कुछ होता ही नहीं है, इसलिए जो कर्व्ड Surface Area है और जो टोटल Surface Area है दोनों स्फीयर के अंदर हमारे पास क्या होते हैं? इक्वल होते हैं। और क्या होते हैं formula? Four pi R square. R हमारे पास क्या है? इस स्फीयर का रेडियस। ठीक है, अब देखिए स्फीयर को हमने हाफ कट कर दिया तो उसको हम क्या बोलते हैं? हेमिस्फीयर। ठीक है, अब देखिए हेमिस्फीयर की सबसे पहले वॉल्यूम। हेमिस्फीयर क्या होता है? जब हमने स्फीयर को हाफ कट किया तभी हमारे पास हेमिस्फीयर फॉर्म हुआ, तो जो स्फीयर की वॉल्यूम है उसकी हाफ हमारे पास क्या हो जाएगी? हेमिस्फीयर की वॉल्यूम। तो फोर बाय में थ्री पाई आर क्यूब का हाफ कर देंगे हम, फोर बाय में थ्री पाई आर क्यूब का हाफ, क्योंकि हेमिस्फीयर क्या होता है? स्फीयर का हाफ होता है। टू से फोर टू कैंसिल, तो हेमिस्फीयर की वॉल्यूम हमारे पास क्या आ जाएगी? टू बाय में थ्री पाई आर क्यूब. ठीक है, अब देखिए, अब हम बात करते हैं कर्व्ड Surface Area की और टोटल Surface Area की। अब ध्यान से देखिए, हमने स्फीयर को हाफ कट कर दिया तो हमारे पास क्या फॉर्म हो गया? हेमिस्फीयर। कर्व्ड Surface Area क्या होता है? बाहर वाला सारा एरिया। ये सिर्फ बाहर वाला सारा एरिया हमारे पास क्या हो जाएगा?
सर एक बाहर वाला curved surface area total surface area क्या था? फोर पाई आर स्क्वायर. इसका हाफ कर देंगे तो वो हेमिस्फीयर का आ जाएगा। तो कर्व्ड Surface Area क्या हो जाएगा? फोर पाई आर स्क्वायर का हाफ क्या हो जाएगा? टू पाई आर स्क्वायर. ये कैसे आया है? फोर पाई आर स्क्वायर का हाफ करने से आया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं Total Surface Area. ठीक है, Total Surface Area के अंदर हमारे पास क्या चेंज होगा? अब हमने स्फीयर को हाफ कट कर दिया है। Total Surface Area के अंदर ये ऊपर वाला बेस भी ऐड होगा जो ये सर्कल की फॉर्म में है, तो इस वाले एरिया को तो हम ऐड करेंगे ही, साथ में हम इस ऊपर वाले एरिया को भी ऐड करेंगे। ये ऊपर क्या फॉर्म हो रहा है? एक सर्कल है, इसका रेडियस हम मान लेते हैं आर, तो इस ऊपर वाले सर्कल का रेडियस भी ऐड करेंगे। देखिए टोटल Surface Area हमारे पास क्या हो जाएगा? कर्व्ड Surface Area तो होगा ही, plus area of upper part, area of upper part. ठीक है, कर्व्ड Surface Area हमारे पास क्या है? Two pi R square plus ये ऊपर हमारे पास क्या फॉर्म हो रहा है? सर्कल, और सर्कल का एरिया हमारे पास क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, तो plus pi r square. Two pi r square plus pi r square हमारे पास क्या हो जाएगा? थ्री पाई आर स्क्वायर. ठीक है, तो Total Surface Area hemisphere का हमारे पास क्या आ जाएगा? थ्री पाई आर स्क्वायर. ठीक है बच्चों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कीजिए और अपनी निहान क्लासेस को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.